Welcome dear student. Previous day we have been started our class 12th lesson 2 The Portrait of a Lady. This lesson is written by Khushwant Singh. So in this lesson we learn the sketch of old grandmother. तो जो लेखक की ग्रैंडमदर है वो कैसे दिखी दिखती है, उसका अपीयरेंस कैसा है, ग्रैंडफादर है उनका पोर्ट्रेट कैसे दिखाई देता है। तो अपन ने देखा कि जो ग्रैंडमदर है वो और जो राइटर है उनके संबंध हैं वो बहुत ही घनिष्ठ हैं, और किस तरह से वो उसको तैयार करती है, कैसे स्कूल में जाती है, और ग्रैंड मदर कैसी दिखाई देती है। वह थोड़ी फैट है, शॉर्ट है और बेंट यानी झुकी हुई है। उनका जो फेस है वो पुकर्ड फेस है। कैसा है? पुकर्ड फेस है। और जो वाइट लॉक्स हैं वो कैसे हैं? वो अनटाइडली है, यानी वो अस्त व्यस्त हुए हुए हैं। तो इस प्रकार से अपन ने जो ग्रैंड मदर है उसका करेक्टर है उसके बारे में पढ़ा। अब यहाँ पर जब लेखक के माता पिता हैं वो वेल सेटल्ड हो गए, कहाँ पर? सिटी के अंदर, तो उन्होंने writer and his grandmother है उसको कहाँ पर बुला लिया? शहर में बुला लिया। और ये उनका टर्निंग पॉइंट था। इसके बाद में उनके लेखक और जो ग्रैंड मदर है उनके जो संबंध हैं उनमें क्या परिवर्तन आया वो अपन आगे पढ़ते हैं। As the years rolled by, जैसे जैसे वर्ष गुजरते गए, we saw less of each other, तो हम एक दूसरे को कम देखने लग गए। For some time she continue to wake up and get me ready for school. कुछ समय के लिए तो उन्होंने, किसने? दादी माँ ने, वह मेरे को जगाती थी और विद्यालय के लिए तैयार करती थी। When I came back she would ask me what the teacher had taught me. और मेरे वापस आने के बाद में वो मेरे को पूछा करती थी कि आपके अध्यापक ने आपको क्या पढ़ाया है। I would tell her English words and little things of western science and learning. और मैं उनको उन अंग्रेजी के शब्दों में बताता जो मैं सीखता, और इसके अलावा जो पश्चिमी विज्ञान है उसके बारे में जो हमने सीखा उसके बारे में मैंने दादी माँ को बताया। जैसे the law of gravity यानी गुरुत्वाकर्षण का नियम, आर्किमिडीज प्रिंसिपल, आर्किमिडीज का सिद्धांत, the world being round, और जैसा कि संसार गोल है, इन चीजों के बारे में मैं उनको बताता। This made her unhappy, और ये सब चीजें हैं वो दादी माँ को अनहैप्पी या नापसंद थी, यानी वो उसको खुश नहीं कर सकती थी। She could not help me with my lesson, वह मेरे जो लेसन या पाठ या जो मैं सीख रहा था उनके साथ में she could not help me, उनके उनके लिए मेरी कोई सहायता वो नहीं कर सकती थी। She did not believe in the thing they taught at the English school और वो उन चीज़ों के ऊपर विश्वास नहीं करती थी जो अंग्रेजी की विद्यालय के अंदर हमें सिखाया जाता था। And was distressed that there was no teaching about God and scriptures और वो इस चीज़ से दुखी थी कि वहाँ पर भगवान और जो अपने धर्म ग्रंथ हैं उनके बारे में नहीं पढ़ाया जाता, इसलिए वो अनहैप्पी थी। One day I announced that we were being given given music lessons. एक बार मैंने घोषणा की या मैंने बताया कि हमें संगीत का पाठ भी पढ़ाया जाएगा। She was very disturbed और उससे वह वो बहुत ज़्यादा खिन्न हो गई, डिस्टर्ब यानी परेशान हो गई। To her music had lewd association और उनके अनुसार यानी according his grandmother music had lewd association. Lewd lewd कामुक या ठरके लोगों को कहते हैं। तो जो कामुक लोग होते हैं उनका संगठन म्यूजिक है, यानी म्यूजिक अच्छे लोगों की चीज नहीं है। It was the monopoly of harlots. Harlots बच्चों वेश्याओं को बोलते हैं। तो ये है, ये जो वेश्याएँ या प्रोस्टिट्यूट्स हैं उनकी उनकी मोनोपोली है, उन लोगों का इसके अंदर एकाधिकार है। And beggars and not meant for gentle folks, या तो मांगने वाले लोग या हेलोट्स या वेश्याएँ, उनका एकाधिकार है। ये जेंटल फोल्क यानी सामान्य जन है ना, उसके लिए इस म्यूजिक का कोई अर्थ नहीं है। तो प्यारे बच्चों आप देख रहे हो, according to author's grandmother music is not mean for gentle folk. जो साधारण लोग हैं उनके लिए म्यूजिक है, उसका कोई अर्थ नहीं है। She said nothing but her silent meant disapproval. उसने कुछ भी नहीं कहा, लेकिन उनका जो चुप रहना था वो ये था कि उसने इस चीज को अमान्य कर दिया, अस्वीकृत कर दिया। She rarely talked to me after that, और वह इसके बारे में मुझे मुश्किल से ही बताती थी। She rarely talked to me after that, और इसके बाद में उसने मेरे से कभी कभार या मुश्किल से ही कोई बात की, यानी दादी माँ ने उसके साथ बात करना भी बंद कर दिया। When I went to university, और जब मैं विश्वविद्यालय गया, I was given a room of my own, अब मेरे को स्वयं को एक रूम या कमरा दे दिया गया। The common link of friends friendship was snapped, और हमारा जो दोस्ती का लिंक था ना वो भी स्नैप्ड यानी टूट गया। My grandmother accept her seclusion with resignation. Seclusion एकांत को बोलते हैं, और मेरी जो दादी माँ है उसने एकांत को स्वीकार कर लिया विथ रेजिग्नेशन और नाराजगी के साथ में।
She rarely left her spinning और वह अब अपनी स्पिनिंग यानी जो काटने का, कताई का काम था ना, उसको कभी मुश्किल से ही छोड़ती थी, यानी चरखा कताई का काम करती थी। Wheel to talk to anyone spinning wheel spinning wheel बच्चों चरखे को बोलते हैं तो वो चरखे से चरखे से काटने का काम करती रहती थी। From sunrise to sunset she sat by her wheels और सुबह से लेकर के शाम तक वह अपने चरखे पर बैठ जाती। स्पिनिंग एंड रिसाइटिंग प्रेयर और काटने का काम करती और साथ साथ में प्रार्थना भी करती थी। Only in the afternoon the relaxed for a while to feed the sparrow केवल दोपहर के समय थोड़ी देर वो आराम करती और उस समय जो गोरैया या चिड़ैया हैं, उनको दाना खिलाने का काम करती। While she sat in the veranda breaking the bread into little bits और वह बरामदे में बैठकर जो रोटी है, उनको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ती। Hundreds of little birds collected round her creating a veritable bedlam of chirping और इस प्रकार उनके चारों ओर लगभग सौ से भी ज़्यादा जो पक्षी हैं, वो बैठ जाते और वेरिटेबल यानी सत्यनिष्ठ रूप से बेल्डम ऑफ़ चार्पिंग वो चार्पिंग यानी चींची की आवाज़ उसके सामने करते थे। Some came and perched on her legs उनमें कुछ तो आते पर्च उड़ करके जो आकर के बैठता है उसको बच्चों पर्स्ड बोलते हैं। तो कुछ उड़ करके आकर के उसके पैरों पर बैठ जाते, किसके? दादी माँ के। अदर्स ऑन हर शोल्डर्स और अन्य उनके कंधों पर बैठ जाते। Some even sat on her head और कुछ तो उनके जो सर है उसके ऊपर बैठ जाते। She smiled but never shoo shoo यानी सू सू करके उनको उड़ाना या दूर भगाना। देम अवे वह उनको बिल्कुल भी सू सू करके दूर नहीं भगाती थी। It used to be the happiest half hour of the day for her और इस प्रकार से मेरी दादी माँ के लिए यह आधा घंटा है, वो दिन का सबसे प्रसन्नतम समय हुआ करता था। When I decided to go about abroad for further studies abroad यानी फॉरेन कंट्रीज़ जब आगे की पढ़ाई करने के लिए मैंने विदेश जाना तय किया I was sure my grandmother would be upset तो मैं इसलिए मैं निश्चित था कि जो मेरी ग्रांड मदर है, वो अवश्य ही अस्त व्यस्त हो जाएगी। I would be away for five years क्योंकि मैं लगभग पाँच वर्ष के लिए बाहर जाने वाला था। And at the age one could never tell और इस उम्र के अंदर कोई भी नहीं कह सकता but my grandmother could लेकिन मेरी जो दादी माँ है she was not even sentimental वह बिल्कुल भी भावुक नहीं थी। She came to leave me at the railway station वह मेरे को रेलवे स्टेशन के ऊपर छोड़ने के लिए आई but did not talk of or show any emotions लेकिन उन्होंने वहाँ आकर के ना तो की कोई बातचीत की और ना ही किसी प्रकार की इमोशंस यानी भावनाएँ प्रदर्शित की। Her lips moved in prayer उसके होठ हैं, वो अब भी प्रेयर एंड प्रार्थना के अंदर चल रहे थे। Her mind was lost in prayer और उनका दिमाग है, वो भी भगवान की प्रार्थना में लगा हुआ था। Her fingers were busy telling the beads of beads of her rosary और उनके हाथ हैं, वो जपमाला के जो मणिये हैं, उनको बोलने के लिए या उनको एक एक फेरने के लिए उसके अंदर व्यस्त थे। साइलेंटली चुपचाप रूप से She kissed my forehead forehead ललाट को बोलते हैं। उन्होंने मेरा जो ललाट है, वहाँ पर चुम्बन लिया। And when I left I cherished the moist imprints as perhaps the last sign of physical attachment between us. और इस प्रकार से चेरिश यानी मन में सजोना मोइस्ट इम्प्रिंट इम्प्रिंट यानी छाप या निशान moist and Nam as perhaps the last sign of physical contact between us और इस प्रकार से उनके जो अंतिम जो किस लिया था ना, वो उसके निशान हैं, वो सब मैंने मेरे दिमाग के अंदर हमारे जो शारीरिक टच के थे, वो सजोए रखे। यानी ये वो मेरे दिमाग में तरोताजा रहे। But but that was not so लेकिन ऐसा नहीं हुआ। After five years I came back home and was met by her at the station से। मैं पाँच वर्ष बाद में वापस घर आया और जब मैं घर आया तो and was met by her at the station और हम स्टेशन के ऊपर ही एक बार पुनः मैं मेरी दादी माँ से मिला। हर यहाँ पर बच्चों दादी माँ के लिए आया है। She did not look at look a day older और वो एक दिन भी वृद्ध दिखाई नहीं दी, यानी पाँच साल पहले थी वैसे ही वो अब थी। She still had no time for word और अब उनके पास में कहने के लिए कोई वर्ड या शब्द नहीं था। And while she clasped me in her arms और तब उन्होंने मेरे को अपनी भुजाओं में जकड़ लिया। I could hear her reciting prayer मैं उनकी जो प्रार्थना है उसका उच्चारण सुन सकता था। Every even on the first day of my arrival और जब मैं पहली बार वहाँ पहुँचा her happiest moments were with her sparrow और उनके जो सबसे प्रसन्नतम जो क्षण थे गौरैयों के साथ में whom she fed longer and with frivolous rebuke जिनको हर हुम she fed जिनको वह खिलाती थी लंबे समय से एंड विथ फ्रिवलस रिब्यूक और उनको तुच्छ फटकार है वो भी मिलती थी। इन the evening शाम को a change came over her एक परिवर्तन उनके अंदर आया। She did not spray She did not pray उन्होंने किसी प्रकार की कोई प्रार्थना नहीं की। She collected the women of the neighbourhood उसने, उन्होंने जो पड़ोस की औरतें हैं, उनको इकट्ठा कर लिया। Got an old drum and starting sing उन्होंने एक बड़ा सा ढोलक मंगवाया और गाने लग गई। For several hours she thumped the sagging skins of the dilapidated drum और कई घंटों तक उन्होंने जो जीर्ण सीन जो ड्रम या ढोलक था, उसकी ड्रम को बजाती रही and sang of the home और गाती रही। Home coming of warriors warrior योद्धा को बोलते हैं बच्चों। और योद्धा जब घर आता है, ऐसे गाने वो गाती रही। We had to persuade her to stop to avoid over straining और हम लोग हैं, वो उनको इस चीज के लिए राजी करने के लिए तैयार कर रहे थे कि ज्यादा ओवर स्ट्रेनिंग इन ज्यादा तनाव से आप परेशान हो जाएगी, इसलिए हम रोक रहे थे। That was the first time और यह पहला समय था since I had no known her that she did not pray कि मैंने देखा कि उन्होंने कोई प्रार्थना नहीं की। द नेक्स्ट मॉर्निंग अगली सुबह she was taken ill वो बीमार हो गई। It was a mild fever mild कमजोर या हल्के को बोलते हैं, और यह हल्की बुखार थी। And the doctor told us और चिकित्सक ने हमें बताया दैट it would go कि यह चली जाएगी। क्या चली जाएगी? बुखार चली जाएगी। But my grandmother thought differently लेकिन मेरी दादी माँ ने बिल्कुल अलग तरीके से सोचा। She told us that her end was near और उन्होंने कहा कि मेरा अंतिम समय नजदीक आ गया है। She said that उन्होंने ऐसा कहा। Since only a few hours before the close of her chapter of her life she had omitted to pray omitted छोड़ देना। और अपना जो नजदीक का समय है ना, उसे कुछ घंटे पहले उसने प्रार्थना करना बंद कर दिया। She was not going to waste any more time talking to us और इस प्रकार से वो अपना जो ज्यादा समय है और समय है, वो हमारे साथ में बात करके खराब करना नहीं चाहती थी। तो इस प्रकार से आज अपन इतना ही देखेंगे बच्चों। तो आप इस चैनल को शेयर करो अपने साथियों के साथ में, जिससे कि उनको इसका लाभ मिल सके। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, और कोई किसी प्रकार की कोई आपकी शंका हो तो आप उसके अंदर कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट्स करो, जिससे कि आने वाले जो वीडियो हैं उनको अपन और इफेक्टिव बना सके। Thank you, okay.